इतिहास की पुस्तक पहला भाग अध्याय आठ बिन्यमिन की वन्शावली बिन्यमिन से उसका जेठा बेला, दुसरा अश्पेल, तिसरा अरहह और चौथा नोहा और पाचवा रापा उत्पन्न हुआ और बेला के पुत्र अध्यार, गेरा, अभिहूद, अभिशु, नामान, अहोह, गेरा, शपुपान और हुराम थे और एहूद के पुत्र ये हुए, गेबा के निवासियों के पित्रों के घरानों में मुख्यपुरुश ये थे, जिन्हें बंधुवाई में मानहत को ले गए थे और नामान, अहियाह और गेरा इन्हें भी बंधुवा करके मानहत को ले गए थे और उसने उज्जा और अहिलूद को जन्म दिया, और शहर्यम से हशिम और बारा नाम अपनी स्त्रियों को छोड़ देने के बाद मुवाब देश में लड़के उत्पन्न हुए, और उसकी अपनी स्त्री होदेश से योवाब, सिभ्या, मेशा, मलकाम, यूस, सोक्या और मिर उत्पन्न हुए, उसके ये पुत्र अपने अपने पित्रों के घराने में मुख्य पूरुश थे, और हुशिम से अभी तूब और अलपाल का जन्म हुआ, अलपाल के पुत्र एबेर, मिशाम और शेमेर, इसी ने ओनों और गाव समेत लोध को बसाया, फिर बरिया और शेम जो अयालोन के निवासियों के पित्रों के घरानों में मुख्य पूरुश थे, और जिन्होंने गत के निवासियों को भगा दिया, और अहियो, शासक, यर्मोत, जबद्याह, अराद, एदेर, मिकायल, इस्पा, योहा, जो बरिया के पुत्र थे, जबद्याह, मश्रूलाम, हिचकी, हेबर, इश्मयरे, इजलियाय, योवाब, जो अलपाखल के पुत्र थे, और याकिम, जिकरी, जबदी, एलियने, सिल्लते, एलियल, अदायाह, बरायाह, और शिम्रात, जो शिमी के पुत्र थे, और इश्पान, यबेर, एलियल, अद्दोन, जिकरी, हानान, हनन्याह, एलाम, अंत्योतियाह, इपदयाह, और पनुवेल, जो शाशक के पुत्र थे, और शमशयरे, शहरियाह, अतल्याह, योरेश्याह, एलियाह और जिकरी जो यरोहाम के पुत्र थे। ये अपने अपनी पीडी में, अपने अपने पितरों के घरानों में मुख्यपुरुष और प्रधान थे। ये यरुशलेम में रहते थे। और गिबोन में गिबोन का पिता रहता था, जिसकी पत्नी का नाम मा का था, और उसका जेठा पुत्र अबदोन था, फिर शूर, कीश, बाल, नाबाद, गदोर, आहो और जेकेर हुए, और मिकोट से शीमा उत्पन हुआ, और ये भी अपने भाईयों के सामने यरुशलेम में रहते थे, अपने भाईयों ही के साथ, और नेर से कीश उत्पन हुआ, कीश से शावल, और शावल से योनातान, मलकीश, अबिनादाब, और इश्बाल उत्पन हुआ, और योनातान का पुत्र मरिबाल हुआ, और मरिबाल से मीका उत्पन हुआ, और मीका के पुत्र, पितोन मेलक, तारे और आहाज, और आहाज से यहो अध्या उत्पन्न हुआ, और यहो अध्या से आलेमेत, अजमावेत और जिम्री, और जिम्री से मोसा, मोसा से बिना उत्पन्न हुआ, और उसका पुत्र रापा हुआ, रापा का एलासा, और एलासा का पुत्र आसेल हुआ, और आसे अजरिकाम, बोकरु, इश्मायल, शार्याह, ओबद्याह और हानान यही सब आसेल के पुत्र थे और उसके भाई एशेक के ये पुत्र हुए अर्थात उसका जेठा उलाम, दुसरा यूशा, तिसरा एली पेलेत और उलाम के पुत्र शूर्वीर और धनुरधारी हुए और उनके बहुत पेटे-पोते अर्थात डेड़ सव हुए ये ही सब बन्यामिन के वन्श के थे